नमस्कार, मैं हूं नवजोत रंधावा। जंग तो चंद रोज होती है, जिंदगी बरसों तलक रोती है। जावेद अख्तर साहब की ये लाइनें आज यूक्रेन में सच होती नजर आ रही हैं। हमले से यूक्रेन लहूलुहान है और रूस यूक्रेन पर करीब करीब काबिज है। कहते हैं कि जंग किसी मसले का हल नहीं, क्योंकि जंग खुद में एक मसला है। जाहिर है कि ये समय युद्ध के विरुद्ध खड़े होने का है और ये वक्त युद्ध के उन्माद के बीच शांति की दुआ करने का है। ये वक्त मोहब्बत और शांति के पैगाम की बात का है। ये समय जंग के जुनून से दुनिया को बचाने का है, क्योंकि किसी ने खूब कहा है, चाहत है फायदे की तो बांटो मोहब्बतें, नफरत में और जंग में नुकसान बहुत है। तो युद्ध के विरुद्ध कवियों का मोर्चा जम चुका है। शांति की इसी पैगाम के साथ हमारे कवियों ने अमन की आशाओं की मशालें जला ली हैं और इस महफिल में हमारे साथ इस वक्त जुड़ चुके हैं shambhu shikhar जी। बहुत स्वागत है शंभू जी आपका।
नमस्कार।
अनामिका जी हमारे साथ हैं, स्वागत है।
बहुत धन्यवाद।
पंकज हमारे साथ ही हमारे साथ हैं और नीर गोरखपुरी जी हमारे साथ हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया।
शुरुआत शंभू जी आप ही से करेंगे, क्योंकि देखिए जंग का माहौल है, लेकिन पैगाम आपको देना है शांति का।
जी। पहिया विकास का रुका ठेला न जाएगा, इंसान से रहा तो अकेला न जाएगा।
क्या बात
वाह।
पहले भी हम दो विश्व युद्ध झेल चुके हैं, अब तीसरा तो हमसे ये झेला न
हाँ।
क्या बात है, वाह वाह वाह
जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
वाह वाह,
अब तीसरा तो हमसे ये झेला न जाएगा।
बिल्कुल।
कुछ बस्तियों का हाल बियाबान से पूछो।
हम्म
हम्म,
क्या बात है,
बिल्कुल।
पंकज भाई, कुछ बस्तियों का हाल बियाबान से
सही बात है।
बियाबान से पूछो।
पूछो, क्या क्या उड़ा के ले गया तूफान से पूछो।
वाह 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 वाह,
हाँ।
मिल बैठ करके मसलों का समाधान कीजिए, मिल बैठ के मसलों का समाधान कीजिए।
वाह।
कितना बुरा है जंग ये जापान से
हाँ
क्या बात है,
पूछो,
क्या
हाँ हाँ, क्या बात
बहुत
बात है, बहुत
है,
बढ़िया, सही
कितना
खूब।
बात है।
वाह शंभू भाई, वाह वाह वाह,
बुरा है जंग ये जापान से
सही बात है।
क्या बात है,
बिल्कुल
पूछो।
हम्म
बिल्कुल।
तो जंग की अगर आपको देखनी है मार, तो जापान आज तक हिरोशिमा और नागासाकी हम सबके लिए एक बहुत बुरा उदाहरण बना हुआ है।
हम्म हम्म
आज तक वहां पे बच्चे जो हैं वो अपाहिज पैदा हो रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
सही बात है, बिल्कुल।
और हाल फिलहाल में हम दूर नहीं जाते हैं, अफगानिस्तान का हाल देख लीजिए,
जी।
हम्म।
हालात वहां भी कुछ ऐसे ही हैं। क्यों पंकज?
बिल्कुल।
बिल्कुल ठीक बात है। और सच में ये चिंता की बात है।
हम्म।
तो मैं भी वही जो शंभू ने जहाँ से छोड़ा वहीं से कहना चाहूँगा कि काला भूरा मट मैला सब
हम्म।
काला भूरा मटमैला सब मिट्टी के ही रंग, मिट्टी के मानव की फिर क्यों मिट्टी से ही जंग।
आहा आहा क्या
वाह
क्या बात है,
बात है, क्या
वाह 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 वाह,
बहुत खूब,
हम सब मिट्टी के ही तो बने हुए हैं।
बात, वाह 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 वाह
सही बात है।
बिल्कुल।
वाह वाह वाह,
हम्म,
काला भूरा मटमैला सब मिट्टी के ही रंग, मिट्टी के मानव की फिर क्यों मिट्टी से ही जंग।
क्या बात है, वाह,
एक सजीवन मौत एक सी, सांसों का एक ढंग,
हम्म,
वाह
मिट्टी क्यों रौंदे मिट्टी को, मिट्टी देख के दंग।
क्या बात है, वाह वाह
क्या बात है, वाह।
वाह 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 वाह, क्या बात है।
वाह वाह वाह,
मिट्टी की ही सारी चालें, मिट्टी के सब मोहरे हैं। सब मिट्टी ही है पूरी दुनिया में, देखे हम या कोई दुनिया का और हिस्सा हो।
हम्म,
मिट्टी की ही सारी चालें, मिट्टी के सब मोहरे हैं। मिट्टी के जिस्मों पर देखो, मिट्टी के ही पहरे हैं।
आहा,
सपने मिट्टी अपने मिट्टी, मिट्टी के सब रिश्ते, मिट्टी के दो पाटों बीच ख्वाब मटीले पिस्ते।
आहा
क्या बात है,
मैं मिट्टी का तू मिट्टी का, मैं मिट्टी का तू मिट्टी का, क्यों मिट्टी से बैर। मिट्टी में सब मिलना है तो मिट्टी फिर क्यों गैर।
आहा, क्या
क्या बात है।
बढ़िया है, वाह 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 वाह
बात है, क्या पंक्ति है, क्या पंक्ति है, वाह वाह वाह, मिट्टी में सब मिलना है, वाह,
काला भूरा मटमैला सब मिट्टी के ही रंग, मिट्टी
वाह,
क्या बात है, वाह,
के मानव की फिर क्यों मिट्टी से ही
मिट्टी से ही
बहुत
जंग।
जंग।
क्या बात, वाह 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 वाह, क्या
बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत ही अच्छी
बहुत बहुत
बात है,
बात है।
खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। अनामिका जी।
मैं बिल्कुल अ, अपनी बात कहूँगी। इससे पहले मैं अपनी बात शुरू करूँ, एक बहुत ज़रूरी बात मैं सब तक पहुँचाती हूँ, हम सबके मन की है। हर भारतवासी इस समय उन सब के शुभ कामनाओं के लिए यहाँ बैठ कर के अपनी बात कह रहा है जो लोग वहाँ पर फंसे हुए हैं, इस आपातकालीन स्थिति में फंसे हुए हैं, और ख़ास तौर से जो हमारे अपने लोग, वैसे हम सब के विश्व शांति के लिए यहाँ एकत्रित हुए हैं, लेकिन जब मैं न्यूज़ चैनल पे हूँ और कोई कलम का सिपाही वहाँ जाकर के इस देश की आंखें बनकर के इस देश को पूरी दुनिया दिखा रहा हो, तो ऐसे में हम सब की ये बड़ी दुआ उस तक पहुँचनी चाहिए।
हम्म, बिल्कुल,
तो मैं मेरे काव्य पाठ से पहले उन सब के लिए जो लोग वहाँ पर उपस्थित हैं और हमें एक एक समय एक एक पल की खबर दे रहे हैं, उन सब के लिए एक दुआ करती हूँ आप सब के ओर से कि अरे सिपाही कलम के हम सब, अरे सिपाही कलम के हम सब पर है जो एहसान तेरा,
क्या बात है। हम्म, हम्म,
हाँ
अरे सिपाही कलम के हम सब पर है जो एहसान तेरा, कर्तव्यों के अनुपालन में झलक रहा ईमान तेरा। चाहे जब कोरोना की स्थिति थी, लोग अपने घरों में क्वारंटीन थे, लोग अपने घरों से बाहर नहीं निकल रहे थे, लेकिन उसके बाद भी हम सब तक स्थितियां पहुंचाने के लिए, हमें सुरक्षित रखने के लिए आप लोग हम लोगों के लिए स्क्रीन पर थे। तब मैं कहती हूँ, सुनिएगा कि अरे सिपाही कलम के हम सब पर जो है एहसान तेरा, कर्तव्यों के अनुपालन में झलक रहा ईमान तेरा, देश की आंखें बनकर सबको दुनिया सारी दिखा रहे, देश की आंखें बनकर सबको दुनिया सारी दिखा रहे, दिल से यही दुआ निकली है, दिल से यही दुआ निकली है, ईश्वर रखे ध्यान तेरा, दिल से यही दुआ
क्या बात है, बहुत खूब,
बहुत सुंदर बात,
निकली है, ईश्वर रखे ध्यान तेरा, ईश्वर रखे ध्यान तेरा। और अब मैं अपने काव्य पाठ को प्रारंभ करती हूँ। बहुत आभार की शोर का स्वर सब बन सकते हैं, सरगम होना मुश्किल है।
क्या बात है,
वाह
क्या बात,
शोर का स्वर सब बन सकते हैं, सरगम होना मुश्किल है। फूल की झुलसी पंखुड़ियों पर शबनम होना मुश्किल है। फूल सी झुलसी पंखुड़ियों पर शबनम होना मुश्किल है। इससे पहले मैंने कभी इस बात को इतने बार नहीं कहा, लेकिन इस आयोजन के लिए जो आपने आज का ये हवन विश्व शांति के लिए रखा है, जिसमें शब्दों की आहुति देने के लिए हम सब यहाँ बैठे हुए हैं, तब मैं ये पंक्ति कहती हूँ कि फूल की झुलसी पंखुड़ियों पर शबनम होना मुश्किल है। गुस्से में यूं उबल रही इस दुनिया को ये समझाओ, गुस्से में यूं उबल रही इस दुनिया को ये समझाओ, खंजर होना बहुत सरल है, मरहम होना मुश्किल है।
क्या बात है,
वाह
खंजर होना बहुत सरल है, मरहम होना मुश्किल है।
बहुत सरल है,
एक प्रश्न पूछती हूँ आप सबकी ओर से कि पीर ये मरहम जो हो जाए उस आंसू से लिखते हैं, पीर ये जो मरहम हो जाए उस आंसू से लिखते हैं।
हम्म,
फूल सरीखे लोग हमेशा खत खुशबू से लिखते हैं, फूल सरीखे लोग हमेशा खत खुशबू से लिखते हैं।
वाह, खत खुशबू से लिखते हैं।
डरते डरते पढ़कर अंबर अक्सर सोचा करती हूँ, समाधान की भाषा कैसे लोग लहू से लिखते हैं,
क्या बात है,
क्या बात है,
समाधान की भाषा कैसे लोग लहू से लिखते हैं।
बहुत सुंदर बात,
और समाधान से याद आया, हम उस भारत में रहते हैं जब समाधान के लिए, गर्व से कहती हूँ भारत की बेटी हूँ, गर्व से कहती हूँ कि जब समाधान के लिए हमारे भारत की ओर देखा जाता है और भारत समाधान देता है, तब मैं पंक्तियां निवेदित करती हूँ जो मेरे बहुत मन की पंक्तियां आप तक पहुंचाती हूँ। सुनिएगा। रक्त में शौर्य भोले दिलों का, आप सबका मन
हाँ हाँ हाँ।
हम्म।
चाहती हूँ।
क्या बात है,
भारत क्या है और क्यों गर्व होता है हमें कि रक्त में शौर्य भोले दिलों का है, जरा हट के भारत हमारा।
वाह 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 वाह
क्या बात है, क्या बात है,
रक्त में शौर्य भोले दिलों का है, जरा हट के भारत हमारा। गर्व है हमको इस बात पर के, गर्व है हमको इस बात पर के, भा है हम है भारत के भारत हमारा।
आहा,
वाह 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 वाह,
गर्व है, गर्व है हमको इस बात पर के, हम है भारत के भारत हमारा। और अभी हाल ही की घटना, जब भारत में भारत से किसी ने गुहार लगाई है और हम सब गौरवान्वित हुए कि हाँ, हम इस योग्य हैं कि लोगों के काम आ सकते हैं, तब कहती हूँ कि दोस्त तो दोस्त होते ही हैं, पर दुश्मनों को भी है ये भरोसा।
अच्छा।
क्या बात, वाह
क्या बात है।
दोस्त तो दोस्त होते ही हैं, पर दुश्मनों को भी है ये भरोसा। जब जरूरत पड़ेगी तो देगा, जब जरूरत पड़ेगी तो देगा, साथ भी डट के भारत
हम्म,
वाह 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 वाह, क्या बात है,
हमारा। गर्व है हमको इस बात पर के, हम हैं भारत के भारत हमारा।
क्या बात है,
बहुत खूब, बहुत खूब। क्योंकि कवियों की कलम से सूरत हाल भी बयां होता है और वहां रहने वाले लोगों की भावनाओं को भी बयां करते हैं।
बिल्कुल।
लकीर खींच देने से, क्योंकि ये हमेशा हम चर्चा करते हैं पंकज, इस पर मैं चाहूंगी कि तुम भी अपनी राय, आप भी अपनी राय रखिए।
बिल्कुल।
लकीर खींच देने से क्या बंटवारा हो जाता है? हम, हमने देखा पूरी दुनिया में बड़ी लकीरें खींची गई, देश
देखिए हमारे
अगर लग, अगर लग, अगर लकीरों खींच लकीरों को खींचने से ही बंटवारे हो जाते तो कुदरत हर बार उन लकीरों को मिटा नहीं देती।
बांट दिए गए, लेकिन क्या लोग बटे? हाँ, बिल्कुल।
हम बार बार लकीरें खींचते हैं,
बहुत अच्छी बात कही है, वाह वाह
क्या बात,
दुनिया के नक्शे बार बार बदले जाते हैं।
वाह वाह।
हमने यहाँ से लेके और दुनिया के हर कोने में हम इतिहास को अगर पढ़ें तो बार बार इंसान लकीरें खींचता है, लेकिन कुदरत हर बार उन लकीरों को मिटा देती है।
हम्म। हाँ, मिटा देती है, बिल्कुल
बिल्कुल।
ये संदेश है।
बिल्कुल।
देखिए हमारे कवि देवल आशीष जी हुए, उनका एक बहुत बेहतरीन मुक्तक है
हम्म।
हम्म।
कि मोहब्बत के शहर का आबोदाना छोड़ देंगे क्या,
छोड़ देंगे क्या? बहुत अच्छा है।
हम्म।
वाह।
जुदा होने के डर से दिल लगाना छोड़ देंगे क्या, जरा सा वक्त क्या बदला कि चेहरों पर उदासी है, गमों से खौफ खाकर मुस्कुराना छोड़ देंगे क्या।
हम्म।
बहुत अच्छी बात है, वाह वाह।
क्या बात है, क्या बात है।
तो गमों से खौफ खाकर मुस्कुराना ना छोड़े, मैं एक हास्य का कवि हूँ। कई बार हास्य जो है वो इतना मारक काम करता है कि आपके बहुत सारे तनाव को मार देता है।
हाँ। हम्म।
बिल्कुल
मैं
बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल।
चार लाइनें आपको सुनाता हूँ
स्वागत है।
जी शंभू
हम्म हम्म जी जी।
कि मैं लेट घर गया था किसी ट्रेन की तरह,
हाँ वाह।
हम्म।
आज तक कोई ट्रेन टाइम पे नहीं पहुंची।
अच्छा।
अच्छा।
मैं लेट, दो मिनट तो हो ही जाती।
हाँ।
मैं लेट घर गया था किसी ट्रेन की तरह, मुझसे सुलूक भी किया लादेन की तरह, पत्नी मेरी रसिया की तरह सिर पे चढ़ गई, मैं त्राहिमाम कर रहा यूक्रेन की तरह, मैं त्राहिमाम कर रहा।
हम्म। ओ।
और भारत की स्थिति देखिए क्या शानदार है।
हाँ।
अब से पहले क्या था, और पहली लाइन में आप सबको मजा आएगा, अब से पहले भारत क्या था, और दूसरी लाइन पे तो आनंद आएगा साहब।
हाँ। हम्म।
स्वागत है।
हम सेट पे आ गए तो सटायर बना दिया, पुष्पा था पहले अब तो है फायर बना दिया।
क्या बात है।
पुष्पा था, भारत पहले दूसरे देशों से कहता था कि देखो ये कहीं हमको मार न दे, इससे बचा लो, इससे बचा लो, इसको देखना कि कुछ करे ना, समझाना थोड़ा।
हाँ। हम्म।
अब भारत समझाए, ऐसा बड़े बड़े देश आकर के कह रहे हैं
टेलीफोन आ रहे हैं।
बहुत बढ़िया बात है, बिल्कुल।
कि पुष्पा था पहले अब उसे फायर बना दिया, दो देश भिड़ गए तो दूसरी तरफ देखो, भारत को युद्ध का ही एम्पायर बना दिया,
लो भाई।
बहुत अच्छा है।
भारत को युद्ध का ही। लेकिन एक बात जो पूरी दुनिया में, हम खाली यूक्रेन और रशिया की ही बात ना करें,
हम्म।
ठीक बात है।
सब कहीं ना कहीं अपनी सीमाओं को लांघने में लगे हुए हैं,
हाँ बिल्कुल,
बिल्कुल।
हम सभी लगे हुए हैं।
यही है।
अब देखिए मैं हास्य के माध्यम से व्यंग भी जोड़ता हूं और एक पंकज भाई, अनामिका जी,
स्वागत है।
स्वागत है।
कि बैंगन को जला करके नहीं भरता कीजिए।
अच्छा है, सही बात है, बहुत बढ़िया।
ज्यादा बैंगन जल जाए तो भरते का स्वाद खराब हो जाता है।
बर्तन, हाँ।
हाँ।
बैंगन को, अच्छा लोग कहीं सोचेंगे अपनी कविता सुना रहा है कि बैंगन को जला करके नहीं भरता कीजिए, मिल जाए प्रेमिका तो खुल के खर्चा कीजिए, मिल जाए प्रेमिका तो खुल के खर्चा कीजिए, जो लोग हैं लड़ते वो आशिकों से सीख ले, करना है अगर तो, तो दिल पे कब्जा कीजिए,
अच्छा। अच्छा। हम्म हम्म, क्या
बहुत बढ़िया शंभू भाई,
करना
बात है।
क्या बात है।
है कहीं पे तो दिल पे कब्जा कीजिए।
क्या बात है।
बहुत बढ़िया,
बहुत खूब, बहुत
दिल पे कब्जा करो भाई।
बहुत बढ़िया।
बिल्कुल।
हम्म, बिल्कुल।
तो दिल की बात आई है
जी जी।
तो अनामिका जी जवाब रखेंगी।
तो मैं, हाँ, लेकिन आज मैं, मैं क्योंकि हम सब यहाँ पर द्रवित हैं, बेशक से अपनों को खुशी पहुंचाने के लिए चेहरों तक मुस्कान ला रहे हैं, लेकिन हम सब जानते हैं कि हम किस
<laughs>
सही बात।
दुविधा में हैं।
हम्म।
तो दिल की बात कही है तो दिल ही की बात से शुरू करती हूँ, लेकिन क्या कहती हूँ कि नाजुक दिल है चोट समय की, फिर कैसे सह पाएगा।
हम्म।
वाह।
नाजुक दिल है चोट समय की, फिर कैसे सह पाएगा। लोगों के निर्णय में कौन-कौन लोग मर रहे हैं, वो लोग जिन्होंने अपनी ज़िंदगी शुरू करने के बारे में अभी सोचा है, वो लोग जिन्होंने अपनी नई ज़िंदगी के सपने देखे होंगे, वो लोग इस युद्ध में जा रहे हैं।
ठीक बात है।
तब कहती हूँ दिल की बात कि नाजुक दिल है चोट समय की, फिर कैसे सह पाएगा।
हम्म।
सबके मन जब घायल होंगे, कौन किसे सहलाएगा।
सही बात है।
सबके मन जब घायल होंगे, कौन किसे सहलाएगा। युद्ध जरूरी अगर लगे तो खूब करो, पर ये सोचो, युद्ध जरूरी अगर लगे तो खूब करो, पर ये सोचो, इन युद्धों की प्यास बुझाने लहू कहाँ से आएगा।
हम्म।
क्या
ठीक बात है।
इन युद्धों की
बात है, क्या बात।
वाह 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 वाह, क्या बात है।
प्यास बुझाने लहू कहाँ से आएगा।
युद्धों की प्यास बुझाने, वाह।
इन युद्धों की प्यास बुझाने लहू कहाँ से आएगा। एक बात नवजोत जी बहुत हम लोगों तक पहुंच रही है। कुछ लोग जो इस बात को, बात को लेकर के परेशान हैं कि भारत देश उन्हें वहां पर इसलिए तो नहीं छोड़ के बैठा है, भूल तो नहीं गया है, तो इस देश की ओर से एक पैगाम उन तक पहुंचाना चाहती हूं जो इस बात से थोड़े से परेशान हैं।
हम्म। हम्म।
उनके चेहरों पर मुस्कान तो मुझे नहीं पता कि मैं ला सकती हूँ, लेकिन हाँ, आप सबका पैगाम उन तक पहुंचा करके उन्हें एक विश्वास ज़रूर दिला सकती हूँ और उनसे एक निवेदन कर सकती हूँ कि परीक्षा की घड़ी है, धैर्य रखो, आस तो रखो।
हम्म।
हम्म, बिल्कुल।
हाँ,
परीक्षा की घड़ी है, धैर्य रखो, आस तो रखो।
धैर्य रखो।
वतन वालों वतन के वास्ते एहसास तो रखो।
क्या बात है, क्या बात।
वतन वालों वतन के वास्ते एहसास तो रखो।
क्या बात है।
सुरक्षित ले ही आएंगे तुम्हें इस मुल्क में वापस, सुरक्षित ले ही आएंगे तुम्हें इस मुल्क में वापस।
हम्म।
समय का फेर है यारों, जरा विश्वास तो रखो।
क्या बात है,
क्या बात
क्या बात है।
बहुत बढ़िया
समय का फेर है यारों, जरा विश्वास तो रखो।
है, क्या कहने, विश्वास तो रखो।
और विश्वास रखना इसलिए भी जरूरी है कि धरा धरा में शामिल पुरखों का अवशेष उन्हें ना छोड़ेगा।
क्या बात है।
क्यों छोड़ेगा देश?
हम्म, बिल्कुल।
क्यों? कि धरा में शामिल पुरखों का अवशेष उन्हें ना छोड़ेगा। गीता रामायण वाला संदेश उन्हें ना छोड़ेगा। गीता रामायण वाला संदेश उन्हें ना छोड़ेगा।
इस माटी के लोगों को पैगाम यही पहुंचाना है, मत संदेह करो इस पर ये देश उन्हें ना छोड़ेगा, मत संदेह करो इस पर ये देश उन्हें ना छोड़ेगा, ये देश उन्हें ना छोड़ेगा।
क्या बात है। इन्हीं पंक्तियों के साथ अनामिका जी मैं आपको एक और बात बताती हूँ क्योंकि कल बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं पंकज जो वहाँ फंसे हुए हैं
ठीक बात है
जी, ये संदेश उन्हें ही था।
मेडिकल की पढ़ाई करने के लिए यूक्रेन जाते हैं और अनामिका जी का संदेश उनके लिए था। और कल उन बच्चों के साथ जब मेरी बात हो रही थी, उन बच्चों की एक लाइन मुझे बहुत छू गई।
वाह,
देखिए वो युद्धग्रस्त इलाके में बैठे हुए हैं, तो मैंने कहा आपकी आपके पेरेंट्स से बात हो रही होगी, क्या बात होती?
जी,
बोले हम उनको कहते हैं कि आप बिल्कुल चिंता नहीं कीजिए, हम बहुत बिल्कुल ठीक ठाक हैं और हमें भरोसा है अपने मुल्क पर और हम सही सलामत सुरक्षित वापस लौटेंगे।
वाह,
सही बात है,
ये जो भरोसे की बात आपने कही है, यह भरोसा कल मैंने उन बच्चों के चेहरे पर देखा, उनके अल्फाजों में मैंने महसूस किया है।
क्या बात है, क्या बात है, बहुत बात। एक बार उन सब तक धन्यवाद की ताली।
ठीक बात है। बात वही संदेशों की चली तो मैं सच बताऊं तो मैं कभी-कभी सोचता हूं कि हम सच में बहुत भाग्यशाली लोग हैं कि हमने भारत में जन्म लिया,
बिल्कुल,
हम्म,
क्योंकि जब दुनिया की उथल-पुथल देखते हैं हम लोग तब हमें पता चलता है कि भारतीय होने का मतलब क्या होता है।
बिल्कुल।
जिस तरह से पूरे दुनिया में सम्मान मिलता है, जिस तरह से लोग जुड़ते हैं।
हम्म,
और चूंकि संदेशों की बात है तो संदेश तो हमारी संस्कृति का हिस्सा है, जहाँ शांति की बात होगी भारत का उल्लेख वहाँ अवश्य होता है। हम वो लोग हैं जो कहते हैं ओम सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सा वीर्यं करवावहै तेजस्विना वधीतमस्तु मा विद्वषावहै, ओम शांति ओम शांति ओम शांति।
वाह, ओम शांति ओम शांति।
क्या बात, ओम शांति।
हम वो संदेश देते हैं, तो उसी संदेश के अंदर से एक संदेश मैं कहूँगा कि एक सवाल है जो मैं आज के इस दौर को से करना चाहता हूं, क्योंकि इसके बाद इसका जवाब देने का वक्त किसी को मिलेगा नहीं।
हम्म, हम्म,
बिल्कुल बात, बहुत बढ़िया।
तुम समय के सारथी हो और हर निर्णय तुम्हारा।
हम्म,
हाँ
जो आज का दौर है, इस दौर के जितने लोग हैं उन सबसे ये बात है। तुम समय के सारथी हो और हर निर्णय तुम्हारा। मौत बोना चाहे बो दो, मौत बोना चाहे बो दो, रक्त से सिंचित करो।
हम्म। हम्म।
मौत बोना चाहे बो दो, रक्त से सिंचित करो, पर फसल परिणाम से भी तुम मगर किंचित डरो।
वाह।
जो बोगे वही काटोगे आगे चल के। मौत बोना चाहे बो दो, रक्त से सिंचित करो, पर फसल परिणाम से भी तुम मगर किंचित डरो। सोच में बारूद भरकर, सोच में बारूद भरकर होम ये सृष्टि करो।
हम्म,
सोच में बारूद भरकर होम ये सृष्टि करो, या कि रंगों के ब्रश से रंग दुनिया में भरो।
वाह।
दर्ज सब होगा दिनांकों में, दर्ज सब होगा दिनांकों में, प्रणय प्रलय प्रणय तुम्हारा।
हाँ।
दर्ज सब होगा दिनांकों में, प्रलय प्रणय तुम्हारा। तुम समय के सारथी हो और हर निर्णय तुम्हारा।
क्या बात है, क्या बात है।
वाह। वाह, चिंतन की कविता, बहुत बढ़िया।
बांटना है बांट दो, बांटना है बांट दो, धरती को चाहे जो करो।
हम्म,
बांटना है बांट दो, धरती को चाहे जो करो। काटना है काट दो, सांसों को मारो या मरो।
हम्म,
हम्म।
बांटना है बांट दो, धरती को चाहे जो करो। काटना है काट दो, सांसों को मारो या मरो।
नस्लों को क्या सौंपना है, ध्यान ये भी तुम धरो।
बहुत खूब, बहुत खूब।
वाह,
नस्लों को क्या सौंपना है, ध्यान ये
हम्म।
ध्यान ये भी
भी तुम धरो, या कि बन के शांति के तुम दूत जग मुश्किल हरो। याद रखा जाएगा पीड़ा से भी परिणय तुम्हारा,
हम्म
हम्म।
याद रखा जाएगा पीड़ा से भी परिणय तुम्हारा।
पीड़ा से भी परिणय
तुम समय के सारथी हो और हर निर्णय तुम्हारा, तुम समय के सारथी हो
बहुत बढ़िया।
क्या बात है।
और हर निर्णय तुम्हारा।